Hello guys, how are you all. आज हम accounts में basic accounting terms करने वाले हैं। ये पार्ट टू वीडियो है, पार्ट वन भी मैंने करा रखा है, ज़रूर देख लेना, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाला है। आपके सारे कॉन्सेप्ट्स इस वीडियो से क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला टर्म है हमारा expenses. बहुत ही इजी है। एक्सपेंस क्या है? किसी भी बिजनेस में अगर sales जनरेट करनी है, रेवेन्यू जनरेट करना है, तो उस रेवेन्यू को जनरेट करने में जो कॉस्ट इनकर हुआ, जो खर्चा हुआ, वो होता है एक्सपेंस। जैसे कि सैलरी लोगों की, बिल, इलेक्ट्रिसिटी बिल हो गया, वेजेस हो गया, ठीक है, सारे जितने भी ऑफिस एक्सपेंस हो गए, सब कुछ एक्सपेंस में आ जाएगा, ठीक है। तो expenses क्लियर है। नेक्स्ट है हमारा टर्म प्रीपेड एक्सपेंस। बहुत ही सिंपल, जैसे मोबाइल में प्रीपेड एंड पोस्टपेड सिम होती है, उसी से याद रखो। पोस्टपेड जो बाद में हमारे घर पे बिल आता है और हम पे करते हैं, प्रीपेड मतलब पहले ही रिचार्ज करवाना पड़ता है। वैसे ही प्रीपेड मतलब पहले पैसे पहले ही दे दिए हैं और अभी तक सर्विसेज अवेल नहीं करी, सर्विस फ्यूचर में जाके अवेल करेंगे। जैसे कि an expense that has been paid in advance but the benefit will be available in the following year और ईयर्स, ठीक है। ये हमारे लिए एक करंट एसेट है, इसको याद रखना। एसेट है क्योंकि हमने पहले ही पे कर रखा है, अब हमको पे नहीं करना, अब हम इसको यूज करेंगे ही करेंगे, ठीक है। मोबाइल में रिचार्ज करा दिया है, दो सौ रुपए है, अब वो यूज करेंगे ही करेंगे, तो हमारे लिए एसेट है, ठीक है। और ये प्रीपेड एक्सपेंस हो गया, पहले ही पे कर दिया, क्लियर हो गया। आगे हमारा आउटस्टैंडिंग expenses. आउटस्टैंडिंग मतलब उल्टा, प्रीपेड से उल्टा। आउटस्टैंडिंग है, अभी तक पे नहीं करा, कब का पे कर देना था, रेंट देना था पिछले महीने, अभी तक रेंट नहीं दिया, तो क्या हो जाएगा, outstanding expense. Expense that has been incurred but not paid yet, ठीक है। सर्विसेज अवेल कर ली, रेंट हो गया, पिछला महीना चला गया, पर अभी तक उसका रेंट नहीं दिया, तो आउटस्टैंडिंग रेंट। वैसे ही insurance premium of fifty thousand is not paid till the end of the year, हमको पे कर देना था और हम आगे ले गए नेक्स्ट ईयर में, अब हम इस साल में पे करेंगे, पे तो करना ही करना है, पे करना है, इसलिए करंट लायबिलिटी हो गई। ऊपर जो एग्जाम्पल था प्रीपेड में वो क्या था, इंश्योरेंस प्रीमियम पचास हजार दिया आधे साल का और एक्स्ट्रा दे दिया था पच्चीस हजार नेक्स्ट ईयर का।
पचास हजार टोटल था, आगे छह महीने का एक्स्ट्रा दे दिया तो पच्चीस हजार हमारा प्रीपेड हो जाएगा, इसमें प्रीपेड एक्सपेंस हो जाएगा। और यहाँ पे क्या हुआ, हमने पे ही नहीं करा है तो क्या हो गया, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। आई होप ये दोनों चीजें क्लियर है। नेक्स्ट है income. इस पॉइंट को बहुत अच्छे से समझना, यहाँ पे गलती करते हैं बच्चे। Profit earn during the accounting period, जो भी हमने profit कमाया एक साल के अंदर उसे बोलते हैं income. ये income हम किसी भी तरीके से बिजनेस में कमा सकते हैं, या तो ऑपरेटिंग या फिर नॉन ऑपरेटिंग। नॉन ऑपरेटिंग मतलब समझना बहुत ध्यान से, ऑपरेटिंग यहाँ पे समझो, ऑपरेटिंग मतलब जो हमारा मेन काम है बिजनेस का, that is sale purchase, sale minus purchase करके जो कमाते हैं वो है ऑपरेटिंग। और नॉन ऑपरेटिंग मतलब हमारा मेन काम नहीं है बट साइड income है। जैसे मान लो एक फैक्ट्री ने गुड्स सेल करे और उससे कमाया, वो है ऑपरेटिंग, बट उसने किसी ऐसी रेंट रिसीव किया, किसी से, किसी से इंटरेस्ट रिसीव किया, उसकी साइड income है, वो है नॉन ऑपरेटिंग। तो जो ऑपरेटिंग और नॉन ऑपरेटिंग income से हम profit कमाते हैं उसे बोलते हैं income, ठीक है। और income का फॉर्मूला क्या है, रेवेन्यू माइनस expenses. जितना भी रेवेन्यू हुआ बिजनेस में, sales और अदर income, जो भी टोटल रेवेन्यू है माइनस जितने भी expenses हो रहे हैं, माइनस कर दो रेवेन्यू में से एक्सपेंस, तो income आ जाएगा। अब income और profit में क्या डिफरेंस है? profit जो हम होता है वो ओनली बिजनेस का सेल purchase से रिलेट होता है, मतलब income में profit ऑलरेडी इंक्लूडेड होता है, पर income के अंदर नॉन ऑपरेटिंग एक्टिविटी से जो कमाया वो भी होता है। और profit में ऑपरेटिंग एक्टिविटी से जितना भी कमाया, बिजनेस का मेन काम जो है sale, sale and purchase of goods या सर्विसेज, उससे जो कमाया वो हो गया हमारा profit. क्लियर है दोनों टर्म्स में profit और income का डिफरेंस क्लियर होगा। गेन क्या होता है? गेन जो है इससे पैसे तो आए हैं बट ये नॉन रेकरिंग इन नेचर है, ये हम रोज रोज नहीं बेचेंगे, इररेगुलर है ये। जैसे कोई एसेट बेच दिया, that is fixed asset, land, machinery, investment, ऐसी चीज कोई बेच दी तो वो हो गया गेन। नॉन ऑपरेटिंग जो एक्टिविटी थी हमारी, ओनली उससे अगर हम कमा रहे हैं वो होगा गेन। जैसे कि यहाँ पे ध्यान से सुनना, अगर हमारी फैक्ट्री है और हम मान लो मोबाइल बना रहे हैं, मोबाइल बेच के जो हम कमा रहे हैं वो हमारा profit का पार्ट है, ठीक है। मोबाइल्स बेच के जो हम कमा रहे हैं वो profit का पार्ट है, बट हमने कोई मशीन बेच दी या बिल्डिंग बेच दी या लैंड बेच दिया, ये हमारा नॉन रेकरिंग इन नेचर है, हम रोज रोज ये काम नहीं करेंगे, वो चीज हो जाएगी गेन। जो भी हमने एसेट बेच के कमाया वो हो गया हमारा गेन। क्लियर। नेक्स्ट है हमारा लॉसेस। ये बहुत इजी होगा। जब सारे expenses बहुत ज्यादा हो जाते हैं रेवेन्यू से, expenses जब ज्यादा हो जाते हैं रेवेन्यू से तो लॉस आ जाता है। रेवेन्यू क्या है? sales है। तो जब हमारा खर्चे, ऑब्वियसली हमारे खर्चे ज्यादा हो गए हमारे sales से, तो लॉस आ जाएगा। इससे क्या होगा? owner ने जो इन्वेस्ट किया है हम उसमें से पैसा निकालेंगे बिजनेस के लिए, लॉस आने लग जाएगा ओनर्स की, owner की कैपिटल में, है ना। क्लियर हो रहा है? इजी है। और ये भी हो सकता है लॉस चोरी हो गई हो या फिर फायर लग गई, कोई आ, कोई भी नेचुरल कैलामिटी आ गई, उससे तुमने बिजनेस में लॉस इनकर करा, ये भी हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट टर्म है हमारी purchases. Purchases का मतलब क्या है, ध्यान से समझो, यहीं पे बच्चे गलती करते हैं। क्वेश्चन में केस स्टडी में पूछा है कैलकुलेट मिस्टर एक्स की purchase, और वहां पे तुम एसेट्स भी purchase लिख देते हो। ऐसा नहीं करना। Purchase में ओनली गुड्स की purchase आएगी, एसेट्स की purchase नहीं आएगी। अगर मिस्टर एक्स है और वो मान लो शुगर इंडस्ट्री है, उसकी शुगर की फैक्ट्री है मान लो, उसने जितनी भी purchase करी शुगर की रॉ मटेरियल की या शुगर की, वो होगी उसकी purchase. अगर उसने कोई मशीनरी खरीदी वो उसकी purchase का पार्ट नहीं होगा। समझ आ गई बात? तो जो शुगर वो खरीदेगा और आगे बेचेगा, वो जो purchase उसने शुगर की करी मेन गुड्स की जिसकी वो लेन देन कर रहा है, वो आ जाएगा हमारे purchase के पार्ट। चाहे उसने क्रेडिट में खरीदा हो, उधार लेके खरीदा हो, चाहे उसने कैश दिया हो, purchases के अंदर कैश और क्रेडिट purchase दोनों आते हैं, उधारी भी आती है और कैश purchase भी आती है। Purchase refers to the purchases of goods only which are meant for resale, जो हम आगे बेचेंगे। हमारा कोई इंटेंशन नहीं है हम मशीन बेचे, हम मशीन के डीलर नहीं है, हम शुगर का बिजनेस कर रहे हैं, तो शुगर हमारे लिए क्या है, एक purchase होगा, purchase ऑफ गुड्स, जिसमें कैश और क्रेडिट purchase purchases में दोनों आती है। क्लियर हो गई है ना बात, समझ आ गया होगा। ये चीज ध्यान रखना क्वेश्चन करते टाइम। एंड जरूर चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर देना, मैं आपके लिए डेली ऐसे वीडियोस लेके आऊंगी कॉन्सेप्ट पे। एंड जरूर बताना आपको कैसा लग रहा है accounts, कैसा लगा वीडियो, ठीक है। अब आगे नेक्स्ट टर्म्स, purchase रिटर्न। देखो ये इंपॉर्टेंट है, इलेवेंथ में भी ट्वेल्थ में भी, हर जगह ये कॉन्सेप्ट्स इंपॉर्टेंट है। इवन कॉलेज में जाओगे तो फर्स्ट चैप्टर यही पढ़ोगे, सारे कॉन्सेप्ट बेस्ड, सारे जो फर्स्ट चैप्टर्स होते हैं सब कॉन्सेप्ट बेस्ड होते हैं। तो इसको समझो, रट्टा मत मारना। रट्टा मारोगे accounts में तो कुछ नहीं होगा।
कोई accounts नहीं कर पाओगे, ना इलेवेंथ समझ आएगी ना ट्वेल्थ समझ आएगी। कभी भी सेवेंटी प्लस स्कोर नहीं कर पाते जो रट्टा मारते हैं। मैं हमेशा बोलती हूँ अगर अच्छे मार्क्स लाने हैं तो कॉन्सेप्ट समझो। अब purchase रिटर्न क्या होती है? Purchase रिटर्न मतलब जो हमने purchase करी थी ऊपर, शुगर की purchase करी थी, शुगर के डीलर है हम, इन फैक्ट्री हमारी शुगर की, अगर हमने शुगर कहीं से purchase किया या बनाया, उसका रॉ मटेरियल purchase किया और आगे हमने बना के शुगर बेची, रीसेल करी, ठीक है, रीसेल का पर्पस था, तो वो हो गई हमारी purchase. अब जो शुगर हमने खरीदी थी कहीं से और कहीं जाके बेची, जो खरीदी थी वो सही नहीं आई, उसमें डिफेक्ट था, तो हमने वापस उसको दे दी। मान लो तुम एक्स आदमी, एक एक्स आदमी है, ऐसे करके एग्जाम्पल लेके चलो, एक्स आदमी ने शुगर की दुकान खोली है, वो वाई से खरीद रहा है और आगे भेजेगा सी को, ठीक है। तो जब वो वाई से खरीदा शुगर तो सही थोड़ा सा डिफेक्ट आ गया, एक किलो शुगर, शुगर में एक केजी में क्या आया, डिफेक्ट आ गया, उसने उसको वापस दे दी, तो वो हो गई purchase रिटर्न। नाम से समझ आ रहा है, purchase ली और वापस दे दी क्योंकि उसमें डिफेक्ट था, खराब थी। इसको आउटवर्ड भी बोलते हैं, रिटर्न आउटवर्ड, क्योंकि जो स्टॉक है, जो purchase है वो आउट जा रही है, बाहर जा रही है, इससे याद रखना, वापस बाहर जा रही है, हमारे पास नहीं आ रही, बाहर जा रही, बाय बाय हो रही है, तो आउटवर्ड। क्लियर, इजी है। वैसे ही सेम sales, sales क्या होता है? जो आपके गुड्स है, शुगर आप बेच रहे हो, जो बेच रहे हो उसको sales बोलेंगे। तो sales में क्या आता है? जिस गुड्स में आप डील कर रहे हो और आप बेच रहे हो, और यहाँ पे दोनों sales आती है, कैश और क्रेडिट दोनों। वो sales जो आपने कैश बेसिस पे करी है और क्रेडिट बेसिस पे करी है इस साल के अंदर, वो सारी ही आपका sales का पार्ट होगी। क्लियर हो गई बात? Sale of goods refer to sale of goods only, goods only. यहाँ पे एसेट्स नहीं है, एसेट की सेल sales का अंदर नहीं आएगा, वो अलग से आएगा। क्लियर है बात? तो गुड्स के अंदर, sales के अंदर क्या होते हैं? मेन गुड्स जिसमें हम डील कर रहे हैं। आगे है sales रिटर्न, ये बहुत इजी, किसी कस्टमर को तुमने sales करी, ऐसा होता है बिजनेस में, किसी ने वापस कर दिया रिटर्न माल, भाई कपड़े का बिजनेस है मान लो, नहीं समझ में आया कपड़ा, वापस कर दिया जाके, तो क्या हो जाएगी वो sales रिटर्न। ये हमारे लिए नुकसान है, हमारा माल वापस आ गया, इसको बोलेंगे रिटर्न इनवर्ड। इन आया ना, इन आया, हमारे पास आया है, तो इनवर्ड हो जाएगा, रिटर्न इनवर्ड। आउट नहीं हुआ, आउट purchase के केस में था, ये यहाँ पे स्टॉक वापस हमारे पास आ रहा है, हमारे बिजनेस में इन हो रहा है, तो return inward. Clear? Next term है गुड्स। ये मैं बार बार समझा रही हूँ गुड्स।
क्लियर होगा, तुम अपने आप गेस कर सकते हो गुड्स क्या होता है। गुड्स वो चीज है जिस जिसमें हम डील कर रहे हैं, जो हमारा मेन प्रोडक्ट है या प्रोडक्ट्स हो सकते हैं जो हम बेच रहे हैं और बेच के पैसा कमा रहे हैं, ठीक है। Goods are the items in which the firm is dealing and the purpose is to sell. Clear हो गई बात? Them either as it is और बाय चेंजिंग इट्स फॉर्म। या तो हमने कपड़ा ऐसे ही किसी से खरीदा और बेच दिया, या फिर कपड़े का रॉ मटेरियल खरीदा, कपड़ा बनाया और बेचा, और शुगर का रॉ मटेरियल खरीदा, रॉ मटेरियल को कन्वर्ट करके बेचा, या फिर शुगर ऐसे ही किसी से खरीद ली और बेची। ये जो प्रोडक्ट्स है जिसमें हम डील कर रहे हैं वो होते हैं गुड्स। जैसे readymade garment, garment would be treated as goods. Clear? यहाँ पे जो मशीनें हैं, जो लैंड है, जो बिल्डिंग है, वो एसेट्स होंगे, इसमें हम डील नहीं कर रहे, ये तो सपोर्ट कर रही है sales को हमारी। क्लियर है ना बात? इजी है। आगे हमारा स्टॉक और इन्वेंट्री। देखो, अब मान लो शुगर इंडस्ट्री थी तुम्हारी, शुगर फैक्ट्री थी, शुगर फैक्ट्री के अंदर अगर तुम्हारा स्टॉक बच गया, सारा सेल नहीं हो पाया, तो तुम वेयर हाउस में रख देते हो, बोलते हैं ना गोडाउन में पड़ा है स्टॉक, पीछे गोडाउन है, गोडाउन में रख दो, है ना। वो गोडाउन में जो स्टॉक पड़ा रहता है वो होता है स्टॉक या इन्वेंट्री। जो स्टॉक अभी तक बिका नहीं है, अनसोल्ड है, बेचेंगे हम उसे पर अभी नहीं बिका। It is a tangible asset held by the enterprise. दिख रहा है हमें साफ साफ, टच कर सकते हैं उसको। For the purpose of sale, ठीक है, अभी सेल नहीं हुआ बट करेंगे, अभी पड़ा है नहीं बिका, क्लोजिंग स्टॉक है, स्टॉक में पड़ा है माल, बोलते हैं ना ऐसे, वो बात है स्टॉक और इन्वेंट्री। समझ आई? इजी। तो यहाँ पे स्टॉक दो तरीके से आ सकता है, एक है ओपनिंग स्टॉक और एक है क्लोजिंग स्टॉक। देखो, अगर मान लो 2014-15 है, 15-16 है, और मान लो 2014-15 के बैलेंस शीट में अगर स्टॉक है, साल के आखिरी दिन अगर कोई स्टॉक है, वो होता है क्लोजिंग स्टॉक। क्लियर? और यही क्लोजिंग स्टॉक नेक्स्ट ईयर के लिए ओपनिंग बन जाएगा, क्योंकि पहले से ये माल पड़ा था तो ओपनिंग स्टॉक हो जाएगा। तो दो तरीके से हम स्टॉक को लिख सकते हैं, opening and closing. Opening stock जो साल के स्टार्टिंग में हमारे पास स्टॉक है, और क्लोजिंग जो साल के एंड में है। एक साल का क्लोजिंग नेक्स्ट के लिए ओपनिंग बन जाएगा। इजी है, समझ आ रहा है? ये कहाँ शो होता है क्लोजिंग स्टॉक? बैलेंस शीट के अंदर करंट एसेट्स, क्योंकि करंट एसेट में वो गुड्स आते हैं जो एक साल के अंदर कैश में कन्वर्ट हो जाते हैं, इसीलिए ये स्टॉक कहाँ है?
क्लोजिंग स्टॉक करंट एसेट में, ठीक है। आगे चले, ये है हमारा ट्रेड रिसीवेबल। इसको भी बहुत ध्यान से समझना बहुत इंपॉर्टेंट है एंड जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना। मैंने आपके लिए पार्ट वन में बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स बताई है, उसको जरूर देख लेना पार्ट वन वीडियो को। एंड मैंने accounts का Playlist भी बना रखा है, उसमें भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट के वीडियो है, सारे first second chapters and economics and business studies की भी Playlist है, तो उसे भी जरूर देखना, आपको इजीली समझ आ जाएंगे चैप्टर स्टार्टिंग के अभी जो मैंने कवर किए हैं। तो अब हम आगे चलते हैं, ट्रेड रिसीवेबल, इसको समझना बहुत ध्यान से। ट्रेड रिसीवेबल में debtors और bill receivable ये दोनों आता है, ठीक है। क्या होते हैं debtor और bill receivable, इसको समझो। मतलब हमें पैसा मिलने वाला है, ट्रेड रिसीवेबल रिसीव होने वाला है तो पैसा मिलने वाला है। अब पैसा जो मिलेगा वो क्रेडिट सेल से मिलेगा। क्रेडिट sales थी और sales करी और पैसा मिलना है। मान लो एक्स आदमी है, एक्स आया हमारे पास, मान लो हमारी गारमेंट या कपड़ों की दुकान है और एक्स आया खरीदने, और एक्स ने कहा भाई दे दो एक शर्ट दे दो, हमने कहा चलो ले लो। फिर एक्स ने कहा कि पैसे मैं एक महीने बाद दूंगा, हमने कहा ठीक है तू रख ले एक महीने तक, एक महीने बाद दे देना, कोई बात नहीं। तो ये हमारे लिए है debtor, और एक महीने बाद ये पैसे लेके आ जाएगा और हमको चलेगा, ठीक है। अब bill receivable के केस में क्या होगा, ध्यान से सुनना। यहाँ पे बिल ऑफ एक्सचेंज की बात हो रही है। क्रेडिट sales करी वाई को, सेम क्रेडिट sales करी और वाई ने कहा मेरे पास पैसे तो नहीं है बट मैं बिल ऑफ एक्सचेंज जरूर तुम्हें दे सकता हूँ, दैट इज एक्सेप्ट कर सकता हूँ, और तुम जाके मेरे बैंक अकाउंट से पैसे ले लेना। कैसे? तो हमने कहा भाई एक काम करते हैं, ये रहा बिल, और वाई को कहा तीन महीने बाद तू हमको हजार रुपए दे देगा। वाई ने साइन कर दिया, एक्सेप्ट कर लिया अपना साइन करके कि हाँ भाई तीन महीने बाद मैं पैसे दे दूंगा। अब हम ये बिल लेके बैंक जाएंगे, हम जाएंगे हमारी फैक्ट्री है, मान लो मैं ये बिल लेके बैंक गई और मैंने बैंक वालों को कहा वाई ने मुझे ये बिल दे रखा था, वाई ने साइन कर दिया था कि पैसे देगा, अब आप मेरे को वाई के बैंक अकाउंट से माइनस करके पैसे दे दो, तो बैंक हमें दे देगा पैसे। इसे बोलते हैं bill receivable, ठीक है। जब वाई जो है debtor जो हमारा है उसने एक्सेप्ट कर लिया एक बिल और वो बिल पे उसने साइन कर दिया कि कुछ टाइम के बाद, तीन महीने के बाद तू मेरे बैंक अकाउंट से जाके पैसे ले लेना, तो हम जाके वहां से पैसे ले लेंगे। ये है bill receivable. क्लियर डन है, हमें रिसीव हो रहा है ना पैसा, इसलिए bill receivable.
ठीक है, आगे है, यहाँ पे और एक्सप्लेन कर रखा है कि debtors हो गए जो हमें क्रेडिट sales हुई है और पैसा ओ करते हैं वो हमें बाद में दे देंगे, और bill receivable, बिल एक्सेप्ट कर लिया debtor ने और हमें पैसा मिल जाएगा तीन महीने बाद, दो महीने बाद, या कोई स्पेसिफाइड डेट हो तब पैसा मिल जाएगा। ठीक है, ट्रेड पेएबल क्या हो गई, उल्टे केस में क्रेडिट purchase थी, हमने किसी से उधारी में खरीदा है। debtor के केस में हमने किसी को बेचा था, उसको हमको पैसा देना है। इस केस में ट्रेड पेएबल के केस में हमने किसी से खरीदा है और हमको पैसा देना है, ये हमारे लिए उधारी है। क्रेडिटर्स, हमने purchase करी उधारी पे, हमने पैसे नहीं दिए, तो वो हो गए हमारा creditor हो गया, हमको उसको पैसे देने। bill payable में उल्टा हो गया, अब हमको बैंक हमारे अकाउंट से कट करेगा और पैसे देगा। देखो मान लेते हैं वाई आदमी है, वाई से हमने purchase करी क्रेडिट में, तो ये हो गई creditor. वाई कौन हो गया हमारा, creditor. और मान लो एक्स आदमी है, इससे हमने purchase करी और इसको हमने कहा भाई तू एक बिल बना दे एक्स, हम साइन करने के लिए तैयार है, साइन भी कर दिया, हम साइन करने के लिए तैयार है, और तीन महीने के बाद तू मेरे बैंक अकाउंट से बैंक में जाके मेरे अकाउंट से माइनस कर लेना, एक्स पैसे ले लेगा। ये मेरे लिए क्या है, bill payable. समझ आई बात? एक्स के लिए क्या हो गया, ये वो रिसीव कर रहा है पैसे, उसके लिए तो ऊपर वाला केस हो गया bill receivable. यहाँ पे हमारे लिए ये क्या हो गया, bill payable, क्योंकि अब की बारी हमको पैसा देना है। क्रेडिट purchase पे अब की बारी हमारे बैंक अकाउंट से पैसा कट हो रहा है। क्लियर है बात? इजी है, समझ आया यहाँ तक, bill receivable bill payable तक? तो ये सब हमारा ट्रेड पेएबल होता है, क्रेडिटर्स और bill payable, क्योंकि हम पे कर रहे हैं, उधारी है हमारी, लायबिलिटी है। क्लियर है? आगे चलते हैं। तो क्रेडिटर्स क्या हो गए, person to which the business owes money against credit purchase, and bill of exchange में bill payable क्या है, bill of exchange accepted by a person and the amount of which will be paid on a specified date. मतलब हमने एक्सेप्ट कर लिया बिल और हमारे अकाउंट से एक स्पेसिफाइड डेट पे अमाउंट कट हो जाएगा। ये क्रेडिट purchase पे हम एक्सेप्ट करेंगे और पैसा देंगे। ठीक है, परचेजेस के केस में उधारी होगी, ये चीज ध्यान रखना। ठीक है, तो गाइस आई होप आपको सारी टर्म्स क्लियर होगी। जरूर जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना and do like this video. आपको कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट्स में जरूर बताना एंड कोई भी डाउट हो तो जरूर कमेंट में पूछ लेना। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे एंड टेक केयर।